दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेतरीन प्लान के और इस प्लान का जो size था वो हमें description में दिया गया था हमारे कि सब्सक्राइबर थे उनके कहने पर इस model को एज हैं बहुत ही बेतरीन प्लान है जो आप देख पा रहे होंगे और यहाँ पर मैंने सिर्फ ground floor ही रेजाइन किया है first floor पर सिर्फ stairs को ढखा है और इसके अगर हम size की बात करें तो 24 x 26 24 x 26 में यह square foot में गर बना हुआ है जिसमें आपको bedroom, पूजा घर, latent bathroom, stairs और open space भी मिलता है तो यह एक बहुत ही बेधरीन सा plan है जैसा कि आप यह screen पर देख पा रहोगे इसकी को जम discuss करेंगे अगर front की बात करें तो सामने से model ऐसा दिखता है three side closed house है यह तो जो हमारे subscriber तो उनके कहने पर डिजाइन बनाया है तो उससे पहले हम आप से गुजारे जरूर करना चाहेंगे अगर आपने अभी तक इस model house plan को सब्काइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर सब्काइब करें सहसाद वेल आइकन दवाई से मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें दोस्तों यहापर मैं बहुत सारी वीडियो डालता रहता हूँ इसका size 24 x 25 तो हमेशा की तरीके हम इसको पहले करेंगे आपके समय ट्रांसपैरेंट तो जैसे इस model को करते हैं transparent तो यह देखीगा उपर से नीचे तक सारा furniture आपको दिखता है side की बात करें तो आपको यह देखीगा पूरा furniture gate बगारा सब कुछ दिखता है नीचे का दोस्तों जो ground है यह मैंने grass लगा रखा है green color का जिसकी बज़े से आपको बेतरीन सा look दिख रहा है अब मैंने यहाँ पर इसकी transparency कमड़ करती है remove और मैं ले आया है इसको original position पर जैसा कि पूरा model है तो सबसे पहले मैं आप इसको front view दिखा दूँ इसका जूम करके maximum जूम करता हूँ तो यह देखिएगा इसका यह main door है दोस्तों जिसमें glasses का मैंने बनाया है आप चाहें तो आप जिसका भी iron लोही का लगवाना चाहें steel का लगवाना चाहें लगवा सकते हैं मैंने glasses दिया है और यहाँ पर दो window दिया है और यहां से आप entry करेंगे यह main door है यहां से जैसे entry करते हैं आप सामने इस front से road होगा यहां से entry करते ही आपको मिल जाता है सबसे पहले एक बड़ा सा open space यह देखीगा यह open space है इसका अगर मैं साइज की बात करें तो 24 क्राश 26 मैंने बता दिया है यह आपको open space यहीं से आपको stairs मिलती है यह देखीगा यहां पर दोस्तों मैंने मोड़दार stairs दिया है इसका कारण यह होता है उसके नीचे आपको space मिल जाता है आप यह से main door से entry करेंगे तो आपको मिल जाती stairs यहां पर मैंने डाल रखी है chairs वगएर आप हटाना चाहते हैं आप बाइक पार करना चाहते हैं जो भी करना चाहें कर सकते हैं इधर की बात कब तो सबसे front में आपको मिल जाता है kitchen front में kitchen रखने का दोस्तों उद्देश यह होता है कि ventilation kitchen में होना चाहिए इसलिए बाहर आप window दे सकते हैं जिसे ventilation का कोई भी problem ना हो और यह door है तो यह आपका पूरा kitchen दिया है just उसके बगल में आपको leating और bathroom यह देखी combine दिया जिसके लिए मैंने door यह दिया यह आपका लेटिंग bathroom यह आपका kitchen और पीछे के बाद को दो जिए आपको दो bad room देखने को मिल जाते हैं यह देखी दो bad room और दोनो bad room के लिए यह एक door यहां से एक door यहां से तो दो bad room आप देख सकते हैं और side में sir मैंने एक पूजा खर दिया है क्योंकि हमारे जो एक subscriber थो उनके कहने पर यह model डिजाए रही है उनको एक पूजा घर की requirement थी तो इसलिए यह पूजा घर मैंने बनाया यह देखिया आप temple type का देख पा रहोंगे यह यह एक पूजा घर है और यह दो bad room है तो यह पूरा ground floor है 24 cross 26 में यह model कैसा लगा हमें कमेंड करें और वीडियो के लाइक दोस्तों अभी से कर दें अब हम इसको ले चलते हैं आपको first floor पर तो first floor पर मैंने कुछ नहीं डिजाइन किया सिर्फ railing डिजाइन की है यह देखिएगा आप जैसे stairs के माद्धम से उपर आएंगे यह आपका stage को मैंने डग दिया है और यह आपका पूरा दोस्तों चेत है और चारों तरप आपका यहाँ पर bondi मैंने दे दिया है यह आपका railing लगा दिया है मैंने आगे front में बेतरीन से railing आपको दिकरा उपर मैंने chairs लगा दिया है आप पर depend करती है अगर हटा आना चाहे तो हटा भी सकते है तो यह 24 x 26 में model मैंने पूरा create किया है कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं comment करें अगर आप भी कोई require model चाहते हैं तो मुझे comment करके बताएं और हम उस model को design करेंगे यह हमारे एक subscriber थे उन्होंने कल comment किया था तो उनके कहने पर small model को मैंने design किया है कैसा लगा प्लीज वीडियो को like साइज लूटे है अगर यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो please हमारे page को आप जरूर follow कर लें thanks for watching